पोन करें और सब जानकारी पाईए जोड़ी जिम्मदार जो प्लान करें परिवार आदम बश्तिमाद गोपित रूद आदम बश्तिमाद गोपित रूद कोपित रूद आइमीची खबर ना पंचे मलकन यारोवन बाल यारोवन सेक म्यूंकरी नए गर्वीस पन यारोवन बाल यारोवन सेक म्यूंकरी ने गर्वीस पन कि शाह जली ख़ीर करोपित है कि खभी उती खबर नेल्तिमाद एा कंप पीज़ आदम बाल यारोवन सेक मं duty खबर है कि अचरा कूपको देश ठारोद रहुत मार्का है करेंस घ्र मत लाओत Может बाल बारद गर शुनिपना बाल टोब utility कि खबड़ित कि दोद UP पत्वन रोयलो सुसनास कर क्या कुल जन नावास कर क्या कुल जन चम आवास चम आवास वच की तूस दबरदारन यारो बन बाद यारो बन सिक नियुकरी में दर इस पन यारो बन बाल यारो बन सिक नियुकरी में दर इस पन कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो पत्वन रए वाश्दस डुलए दुनिया जान निंदरे जुलए निंदरे जुलए आयमी थेजने तेरे तेरे नंगन यारोबन बाल यारोबन सक्नियो तेरे नंगनन यारॉबन, बाल यारॉबन, चेक मुझे सरेमिए अगी इस पन। या रोभन वाल या रोभन चेकन यू पेरी नए तरी जपन ड़क्तर मज़ू सब तो इस वो करान जिमान जिन्दिस वहबखार सबने सकारम आसमा शो डायलाग शो अजिस कलाम शो आक मन फरत चूहां तो आप लाब लाही चूप मोई को राक नो महावर कोरें पेश तो बेकाम खुसियात चीन जिमा इस पानस कुन जोन फराम चे पुछू अक रिच खोबी यस एमसेंजी शोईरी मांची शोपी शोईरी मांची अक्सर जायन मतलब कि टेलीविजनी की यसे खवाल या तेलीविजनी की जेर इस प्रोग्राम सब्दान बाजे ची तंकी दसमां तेच काते सब्दान की यनि कोश्वियकान दिलस्तिर लेगे भाले टो भाले वहाल काते, अदीन काते हैं ये शोज्वश सकंगे आखेशे लेख अधे ची तो रिच गाते हैं अवहालो आखेशे लेगे शोईरी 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 मारी जोड़ा है तो अघाण आप्षोणति अपैच ना इंगतर अखेशे ना उड़ान ये टीन बागी चवरन निष्ट से इनिंपन निस्पान निपन सूपी शवायरि आगाएड ना पयागाएड, तो थी थीजाएड तो जो फालतु ना उड़िएних डिल आउटी शायरि ना मुझ भाएड से काटे संस्टारी शायरि नना रसे लगतित को पाटे से इसी जाएड़ इसी इस तो त तरिक तासी तेसकात कराने इतनास रखराफ अगजी सहब तो मज्रू रशीद सहब तो उच्छी तहम वेस पन्न वशनवालें पन्न नाजरी नहम वे इजाज़त असलाम रेक्म वेसर काने था कि बत्रत अरनास बास डर्क सतर प्रक स्कूफchtsर्ण एल ऊत्रत उन्न कर अगजी enfrent में वेसर लुट तो चलव तो तो उन्न वेसाज़त अग्सेंactic डीज़त पिस introduction पड़ता है खेलता है जूता उचलता है दोड़ता कभी कभी दोड़ कराता है आगे आगे बड़ता है इंडिया अमूल दूस पीता है इंडिया असलाम अलेकुम नाजरीन महिकम इतलात वराबित आमा का सकून का शुमारा लेकर मैं आपका मेजबान साइच शकील चान हाजरे फिदमत हूँ आज की इस एपसोड में हमने एक बार फिर दावत दी है डॉक्टर अमर नजीर साहब को जो कि कमिनिटी मेडिसन स्पेशलिस्ट है और इस वक्त आईसी मीडिया इंचार्ज है डिविजनल कोविट कंट्रोर रूम कश्मीर के आज इन से हम बात करेंगे जो ताजा कोविट क सेनेरियो इस वक्त है क्या हालात हैं क्या सुर्ट अहाल हैं गलोबली और हमारे मुल्क में और खासकर जमो कश्मीर में डॉक्टर अमर नजीर साहब आपका बहुत बहुत इस तक्पाल है शुक्रिया तो जैसे कि मैंने कहा कि हम आपसे पहले यह जाना चाहेंगे कि गलोबल सेनेरियो क्या है और उसके बाद हमारे मुल्क की सुरvoir हाल क्या है और फिर जमोकश्मीर की सुरत हाल कोविट-19 के हवाले से है कोविट-19 के हवाले से जो अभी गलोबल समय सेनारियो है उसमें हमारे पास अभी टोटल 236 million cases हुए हैं और लेकिन उसमें भी खुशामदेद बात यह है कि लगग लगग 99,99% हमारे रिकावरी हैं और जो हमारे country के जो cases हैं टोटल हुए हैं जो हमारे पास पास लेकिन यहां पर भी हमारी जो माशालला रिकावरी हैं बहुत अच्छी है और लार पर 98.5% है और जो हमारा जो case fatality rate है जिसमें हम डेट्स होते हैं कुर्ड की वैसे उसमें भी अच्छा खासा परसंटेज नेशनल एवरे से भी बहुत अच्छा है वहाँ 1.1% of case fatality rate गिर गई है और यही अभी सेनारियो चल रहा है हमारी है और थोड़े-थोड़े cases आ रहे हैं आपने भी notice किया होगा कि हमारे सेनगर में आ रहे हैं cases तो उसमें भी हमारी नजर है तो हमारे everything is under control और हम इस पर नजर रख रहे हैं लौट सब जो recently insurgents थोड़ी सी होई थी cases स्रीनेगर की हम particularly बात करेंगे तो क्या वज़ा रही होगी रहे हैं तो हमारे सेनगर में को देखने को हुई है उसमें थोड़ी सी जो हमारी जो गैदरिंग थी बहुत बढ़ गई थी especially जो पिछला महीना था हमारा वहाँ पे हमारी प्रोसेशन हुए थे families में शादियां थी हलाकि government ने limit रखी है 25 persons पर function के लिए लेकिन हमने उस protocol को follow नहीं किया और जो complacency हम दिखा रहे हैं आप भी देख रहे हैं कि आजकल mask का थोड़ा कम रुजान हो चुका है social distance का कम रुजान हो चुका है तो इसकी वज़ास से भी resurgence of cases वीटे से नगर में है तो यकीनी बात है कि जो लोग कम एस ओपीजोड कोविड अपरोपरेट बिहेविर कम अपनाते हैं उनको चाहिए कि वो यह चीज़ें जैसे कि अभी इंतिजामिया नहीं और आपकी तरफ से भी guidelines जारी हुई है कि gathering में 25 किये तो आपने बहुत सही बात कि हमने भी notice किया है देखा है लोग कम follow करते हैं तो ही चाहिए यही कि हम इन जीज़ें को follow करें ताकि खुदा नकास्ता जो हमने second wave में जो fatality rate जादा थी खुदा बचाए वो दुबारा यहां prevail ना हो तो डॉक्साब vaccination के इस पर आजाते हैं मौदू पर अब vaccination का क्या scenario है क्या percentage है अभी तक first dose और second dose की जो हमारा vaccination का scenario है माशाला हमारे national average से भी हम आगे हैं हमारा जो first dose का coverage है वो 90% हमारी eligible population है above 18 उसमें हमारी हो चुकी है हमारा जो second dose का जो हमारी जो coverage है वहां पर उसमें हम 40% पहुंच चुके हैं लेकिन उसमें थोड़ी सी यह है कि जुनने first dose ले चुके हैं उनका ode ही बहुत को बहुत को होचोगा है तो हम उनसे ही चाहते हैं कि वो लोग आगे आए और अपना second dose अपने time पे लिए हम इस pandemic से as early as soon possible बाहर निकले जिसके लिए हमें बादे में स्कूल्स हैं जो भी बंध है वो भी हमें खोलने में आसानी हो जाए आसानी हो जाए क्योंकि पुछले दो साल से डाई साल से लगबग बच्चे गर पे आए तो online classes चल रही है लेकि उससे भी बहुत से screen dependency हो गई ब पहल करनी चाहिए हमारे पूरी society के लिए तभी तभी क्योंकि सिंगल डोस हमें अतना effective नहीं रहेगा जबते हम दो डोस ना ले तभी हमारी बात बंद बाईगी तो यहां पर आपनी बच्चों का जिकर किया कि अगर माशालला हाला ठीक रहे इंशालला तो हमारे बच्चे स हमारे कंट्री में बड़ी successful रही है उस मैं भी अब यह है कि हमें चांसे है कि आथ इस महीने के end में या तो अगली महीने हमें हमें चांसे है कि हमें emergency इस मिलेगी बच्चों में वेक्सिं करने के लिए खास वो एज गूप ट्वेल टू सेवेंटी नियर सवेज गूप जो इसमें अभी नहीं है तो इंशाला जब वैससा हमारे वहां से नौड मिलेगा और इंशाला हम वो एक्सिंशन भी यहां पर स्टार्ट करने के लाइक ह हो जाएंगे और हमें उस ताइम भी अगर जब वो आ जाएगा हमें तो इंशाला हमें अपर एज़ पेरेंट एज़ गार्डियन अज़र पार्ट अज़र सुसाइटी हमें आगे आना चाहिए क्योंकि वैक्सिंशन ही एक ऐसी चीज़ है जो हमें इस पैंडेमिक से निकलन दोगरने वाला है अभी तक जो वेरेंट हमारे पास है हमारे पास ज्यादा मैंने पहले भी बोला कि हमारे पास ज्यादा यहां पर डेल्टा वेर रोंड़ एंडे विविट इस परसंदेश अबी तक इसमें हम जीन स्कुंशन करते हैं और उसकी थोड़ी और भी अगर कहीं कोई नया केस निकलता है, उसकी सिवेर्टी अगर ज्यादा हो, खुछाना खासा हॉसपलाइज़टी ज्यादा हो, तो तब हमें इस करना चाहिए, खुछाना खासा ये नया वीद्यन documents नहीं है. एगिन ऐसे ओस नौ जा हमें ऐसा कोई नया वीरेंट अभी नहीं द आपको लगता है कि एक बार फिर हम अपने नाजरीन को ये बताना चाहेंगे कि कोई नई गाइड लाइन तो नहीं है कि या जो कोविड अप्रॉप्रेड बहेवियर है इस फ़ीज फॉलो करनी है वही अभी अभी अपना नहीं है लोगों को कुछ और चीज का इत्यात भी करन हमारे जो लोग हैं हमारे जो नाजरीन है उसमें पहले थे उसमें बहुत मदद होगी लेकिन उसमें ये भी है कि आपकी जो वेक्शिशन है वो इलिज इतनी भी पॉपलेश्यों वो 100% कवरेशी नाइड जो जो नाजरीन होट फॉडना नहीं है नहीं है जब तक ऐसी कोई गाइड लाइड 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 करना चाहिए जितना हो सके वो करना चाहिए लास टाइम डॉक्षाब ऐसी सुरह ताल में जब हम विंटर में एंटर हो रहे थे यह सरमा की जो दस्तक होती है तो यह कहते हैं कि सरदी कुछ सीजनलिटी होती है कई इंफेक्शन जैसे कि N1-H1 है या आम फ्लू होता है तो क्या सुरत हाल है इस वाकत और किन चीजों के एहतियात उस खास एच्वन एनवन के हवाले से करना पड़े जो हमारा जो हमारा एच्वन एनवन जिसको हम कॉमनली स्वाइन फूलू की नाम से भी जानते हैं लोग तो यह पैंडमी की सूरत में आया था 2015 में लेकिन तब स इसका सरसला जारी है और यह अब थोड़ी एंडमस्टी की तरह जा रहा है और हमें चाहिए कि हम हर किसी की अपनी अपनी गाइडलाइन्स होती है CDC जो हमारा है Central for Disease Control जो एक बॉड़ी है और टोनमस बॉड़ी है तो उनके गाइडलाइन्स के हिसाब से हर किसी बंदे को जो 6 वैली पोपलेशन है जिनको को मोःबडीज है उनंने यह विक्स हुनी चाहिए लेकिन मेरी परस्नल इसमें होड़ी से उपीनियन है कि जितने भी हमारे eligible population हो from 6 months above, जितने भी हमारी population उसको हर साल ये vaccine लिनी चाहिए क्योंकि ये भी एक pandemic disease है और इसकी अभी थोड़ी सी रुजान कम है लेकिन same prevention वहाँ पे जो हमारा COVID appropriate behavior उसमें चल रहा है हम वोलेंगे influenza appropriate behavior वही behavior यानि कि mask लगाना थोड़ा सा social distance रखना winters में over gathering कम करना over recording बहुत होती है वो कम करना और इस disease की हमने पाया है कि इसनी seasonality है और इसके लिए भी vaccine अरड़ी market में हर साल आता है और हमें जहां जिनको यहां पे रहना हो हमारी UT में चाहसरा कश्मीर डुजे में रहना हो उनके लिए जो वे vaccine है यह tetra variant vaccine होता है इसमें चार strains होते हैं और वो भी यह दो टाइप के होते हैं एक northern hemisphere होता है एक southern hemisphere होता है तो लोग को हमेशा जब भी वो vaccine करे northern hemisphere वाला ही vaccine करना चाहिए और करने के लिए बहुत important है कि इस disease से आगे खुजाना कासा आगे fatality ना हो द्रग साब यह जो H1N1 का अपने जिकर किया अभी क्या कोई relation है इसका COVID-19 के साथ देखें relation तो नहीं है यह भी viral एक disease है वो भी एक viral disease है वो भी respiratory tract infection कराते है यह भी respiratory tract infection symptomology सेम है लगब और लैप करते हैं इस symptom आपस में अब कैसे identify करें उसके लिए यह है कि हमारा H1N1 है उसमें seasonality मैंने बोला हमारे code में ऐसी कोई seasonality भी तक देखी नहीं पाई गी लास्टाम हम इस शक और शुबात थे कि शायदी winter में ज्यादा हो जाए कि उसमें और clouding होती हैं लोग आपस में मिल जुल जाते हैं बाहर बहुत कम रहते हैं इंडोस रहते हैं लेकिन वैसे उस code में नहीं पाया गया है लेकिन इसमें यह चीज़े हैं और सबसे important है हमारे पास इसके test हैं तो टेस्ट भी हमारा जो से कि दो चार दिन जुकाम रहता है गले में खराश रहती है कुछ तो शायद वो ये अंदाज़े लगा सकता है कि शायद कोविड तो नहीं है तो इस सुर्थ हाल में जो normally ये तो चलिए अब 19 से अभी तक ये एक मुसीवत वबा जारी है खैर जो normal जुकाम होता था हम आम लेंग्वेज में बात करेंगे खासी होती थी तो उस सुर्थ हाल में इनसान को क्या करना चाहिए उस सुर्थ हाल मैं भी मैं पहले ही बताँगा कि जो हमारे पास हैं जैसे कि सर्जियों में ज्यादा आउड़ नहीं जाना ठीक है अगर इंडूर भी रहें थोड़ा वेंटिलेड़ हाउस में रहे ठीक है खाने पीने की आदात जैसे कि थंडी चीज़ें ना लें उससे भी ये चीज़ें एक्टूबर फर्स्ट को सेकंड होता है वो भी अगर हो सके एफर्ट कर सकते हैं पीपल तो वो कराना चाहिए तो इन सिम्टम्स में डॉक्साब डिफरेंस कैसे पाया जाएगा आम लोग के लिए जैसे कि किसी बच्चे में हुआ किसी एडल्ट में हुआ नॉर्मल जुकाम हुआ तो अगर कुछी दिन एक ह जार पांच जिन तक रहे जाता है अब जो हमारा कोविड का है कोविड का यह है कि उसमें थोड़ा एक्स्टर सिंटम्स भी आने लग जासे कि नोश्या है वो मैंटिंग है कभी कभी डैरिया भी हमने देखा वो उसमें नहीं होते हैं तो यह नॉमल फ्लू में ऐसे वो मैं अभी तक बताया था जो परानी रिसर्च थी अभी तक कि अभी तक हो रही जैसे मने बताया कि बच्चों को ज़्यादा टार्गेट करें कि थर्ड वे तो क्या है अभी ताज़ा तरीन उसके बारे में देखें जो बहले भी मैंने एक आपके इस माधियम में से मैंने बताया जिनकी कुछ कोमॉर्बिटी थी, लंग डिजीज थी या हार्ड डिजीज थी, और हमने एक बड़ी अच्छी खुशामदेद बात हुई है कि ICMR हमारी एक वाड़ी है, जिसके क्लाइबरशन से हमने एक सर्वे की थी, प्रोटेक्टि एंटीबोडी देखने के लिए, जिसमें प्रोटेक्टि एंटीबोडी देखने के लिए एक साल तक रह जाती है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि थर्ड वेव से बच्चों में कोई ज्यादा ऐसे कुछ असरात होंगे, क्योंकि एंटीबोडी अलडी है इनके पास, और इससे अगर कोई खुशाना कासा, ऐसा कोई स्रेइन ऐसा ना आया वाला, जो बड़ा ट्रांसमेजबल हो, ज्यादा विरलेंट हो, तो मुझे लगता है कि अपने जो हमारे रसर्च पता चलता है कि जो थर्ड वे बड़ी सुमूथली जाएगी और उसके थोड़े-थोड़े-थोड़े जैसे कि रिसर्जनी जो रिसर्जन होई सिन अगर में, ऐसे-इसे थोड़े-थोड़े आउट वेग्स, पॉट्समॉल हाउट स्पोर्स म करना है कि वो जली-जली हम यह कर सकें और लोगों को इसमें आगे आना चाहिए और सरकार की मदद करनी चाहिए इसमें हम यही दूआ करेंगे कि जैसा कि आपने भी कहा कि बच्चों पर बड़ों पर किसी पर भी थर्ड़ वेव का या थर्ड़ वेव आये ही नहीं, ऐसे लोगों पर भी फराइज यह वो अंजाम दें, S.O.P. अपनाएं और गाइडलाइन्स का इतराम करें खेर आपको जब भी हमने दावत दी, नाजरीन के लिए कुछ कारमत बातें, COVID-19 के हवाले से आप यहां तश्रीफ लाते हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकालके हमारे साथ यहां पर बात की, नाजरीन आपको बताना चाहेंगे कि आज का हमारे सोशल मेडिया प्लाइटफरम पर देख सकते हैं, हमारा ओफिशल फेस्बुक पेज है, जैके इंफरमिशन के नाम से, इसी तरह से हमारी यूट्यूब चैनल है, डियाइपियार डैस जेके, आप टुईटर पर हमें देख सकते हैं, एड़ रेट डियाइपियार जेक गकरे ओर पर दो 15 में उकश।र सकते हैं, जैके इंफार्य अवार शूटर से, प्लाइपियार चीर्वार में झ wilderness तरह से, जैके इंफारश से, घढ़ प्लाइपियार तरह से, खं़ गवारा, तरह से हमारे थेत्वारा, ला हमारेश भर ढवारे, जैके प्लालों के इंफsuर